बैंगलोर में क्रिकट नहीं हो रही है भाया खिलवार हो रहा है एक टाइम पर ऐसा लगता है कि भारत ने पकड़ अच्छी बना लिया और दूसरे टाइम पर फिर से वही जो होता है जो हो जाता है न्यूजिलेंड को हम देखते हैं भाई चुप-चुपीते नीचे से निकल सलाम तो करनी पड़ेगी देखिए हमारे पास भी फास्ट बॉलर है लेकिन अब मैं ऐसा नहीं कहा रहा हूँ कि हमारे फास्ट बॉलर अच्छे नहीं है लेकिन मैं आपको एक चीज समझाता हूँ डिटेल में और क्या रिजन है कि सरफराज घान डेर सो स्कोर बनाते हैं व से पहले बात करते हैं जी सरफराज खान की सरफराज खान ने मतब 2020 में 2020 में 2020 में ट्रिपल संच्टी की थी दुमेस्टिक में और नो डूट इसमें बिलकुल कोई बुरी बात नहीं होगी अगर मैं यह चीज़ आपको कहूं कि चार साल 3 से 4 साल सरफराज खान के जाया किये ये BCCI की नेगलिजन्स है BCCI ने बिलकुल ये चीज़ गलत की है तीन से चार साल सरफराज खान के आपने जाया करवाई है अगर उस टाइम से ये आपने सरफराज को लिया होता तो वो ड्रेसिंग रूम शेयर करता रोहित शर्मा, विराट कोली, बड़े-बड़े टीकेश प्लेयर के साथ वो जब ये ड्रेसिंग रूम शेयर करता और इस से कहीं ज़ादा और मैचवर होता और निखर के सामने आता आज देखें आपके डुमेस्टिक क्रिकट को हर साइड वैल्यू क्यों दी जा रही है आप IPL बेसिस प्लेयर के उपर कितना डिपेंड करोगे आप PSL बेसिस के उपर प्लेयर के कितना डिपेंड करोगे अभी कल ही पाकिस्तान ने तीन साल आठ मैने और ग्यारा दिन के बाद अपनी धर्ती पे एक मैच जीता है टेस्ट मैच और उसमें जितवाया किसने है कि आपके डुमेस्टिक के प्लेयर्स ने दो आपके आगे स्पिन बॉलर साजिद खान कटपा और नुमान अली और साथ में कामरान गुलम इंगलेंड के ओपोजिशन में जब इंडिया खेल रही थी तो उनको मोका दिया गया था लेकिन उसके बाद बंगलादेश की टीम जैसे आती है तो सर्फराज खान को चांस नहीं दिया जाता अब ये सर्फराज खान की किस्मत थी देखिए आपके शुबन गिल का खेलना बिलकुल तया था उनको कुछ नेक में स्टिफनस आती है उसके चलते हैं उनको मैच से बाहर रखा जाता है कि नेक्स मैच में आप खेलिएगा इस मैच में आप रेस्ट कीजिएगा और सर्फराज खान आते हैं पहली इनिंग में सिफर पे आउट हो जाते हैं और दूसरी इनिंग में डेड़ सो रन करते हैं एक टाइम था कि 408 रन पे भारत के तीन प्लेर आउट थी जो कल की दिन पे तीन तीसरा लास्ट बॉल पे विराट कॉली अनफॉचनेट रहे गे लास्ट बॉल पे आउट हो जाते हैं 70 रन बनाने के बाद और सरफराज खान भी 70 पर ही खेल रहे थे आज वो शेतक भी करते हैं डेड़ सो भी करते हैं और 408 तक वो ही सेम चल रहा था बिल्कुल न्यूजिलेंड के फास्ट बॉलर से और सोधी आते हैं और काफी परिशान करते हैं पहले सरफराज खान को और फिर रिशप पांदन को समझाते हैं कि भाई ऐसा अप रैश में मात जाओ जैसे हम अभी क्योंकि वो बहुत खुल के खेल रहे थे चाहे स्पिन और हो चाहे पेसर्स हो एक टाइम पर ऐसा था कि टॉम बलंडर उनके विकेट कीपर मैट हेंरी को विकेट की ऊपर चड़के किपिंग कर रहे थे और जो ही बॉल चेंज होती है तो उनको मतलब होता है ना कि एक सहारा मिल गया उनको जान में जान बढ़ गी न्यूजिलेंड के फास्ट बॉलर्स को और जैसे आता है टो टीम सोधी ने आते ही एक दो वर के बाद सरफराज खान को चलता किया उसके बाद रिशब पंथ को विलियम औरूर की पता नहीं यही कुछ नाम है उन्होंने क्लेन बोल किया भाई वो तगड़ी बॉलिंग कर दे कल कुछ लोग हम हमारे कुछ भाई उनका मजाक ओड़ा रहे थे उनके नाम के ओपर कि यह कौन बंदा है इसको कौन पहचान भी नहीं रहा है भाई उसने आज दिखा दिया कि मुझे कौन पहचानता और कौन नहीं पहचानता है तो यह चीज़ जो बात सही है सर उसको बिल्कुल सही कहिए तो आप यह चीज़ मान के चलिए कि न्यूजिलेंड की फास्ट बालिंग अभी हमसे जादा बहतर खेल रही है ऐसा नहीं है कि वो हमसे बहतर है बट वो डिस्पले बहतर कर रहे हैं जैसे ही उनको मदद मिलती है वो पूरा यूज करते हैं पहले इनिंग में देखिए फास बालर ने हमें अतनी हेल्प नहीं कि जितने न्यूजिलेंड के फास्ट बालर उनकी हेल्प कर रहे हैं उनके स्पीनर से कुछ भी नहीं हो जा रहा है तो ये ये कहा जाए कि उनने मतलब अपने हूम ग्राउंड पे वो ऐसा ही केलते हैं उनके स्पीनर की तरफ कम तोज़े होती है अपने फास्ट बालर की तरफ ज़्यादा उनकी रोजान होता है दिहान उनको ज़्यादा रखा जाता है और आप इस चीज़ को देखिए कि 408 पे तीन आउट होते हैं और 462 पे अल उट हो जाती है इंडिया की टीम और इसमें सबसे ज़्यादा मुझे अगर किसी प्लेयर पे अगर ज़्यादा मुझे अफसोस हो रहा है तो वो हो रहा है केल राहुल के उपर देखिए बॉल नेया था केल राहुल तो हम मानते हैं ना कि करें वो बेसिकली तो ओपनर है ना मेकशिफ्ट किया हुआ उनको नीचे डाला हुआ है उपनर बले बास को नई बॉल के साथ खेलने में कोई परेशानी कोई दिक्ट नाम की चीज नहीं होनी चाहिए क्योंकि वो स्विंग को सीम को लंबी अर्शे से खेलते वह आ रहे क्य से कितना बाहर निकल के फास्ट बाल को खेल रहे थे और वहीं पर आपके क्याल रहों फस जाते हैं नो डूट बॉल उनको बहुत अच्छी पड़ गी लेकिन सर आप हर बॉल की पीछे ऐसे ही लपकेंगे तो बॉल तो चिपकेगी बैट के साथ और जब आपी करवाई में जब अल आउट हो जाते हैं तो वापिस आते हैं न्यूजिलेंड की अब न्यूजिलेंड को चाहिए एक सो साथ रन जीतने के लिए लेकिन अभी जब वो आए थे तो हम सब यही सोच रहे थे कि अभी शाम का टाइम है अगर दो से तीन विकट भारत ले ले लेती है पचास लेनी थी और कल जब न्यूजिलेंड आती तो एक बड़ा टफ काम था बहुत मुश्किल था एक सो साथ रन जादा नहीं है लेकिन अभी अब विकट की हाला देखो और भारत की गैंदबाजी को देखो आप तो प्रेशर भी बहुत होगा लेकिन आज अगर वो दो से तीन मिल जाते उसके बाद लेकिन वो अभी दो से तीन विकट किया एक विकट भी नहीं मिला जैसे ही खेल शुरू होता है चार गेंद का खेल होता है उसके बाद बैड लाइट हो जाती है और जैसे बैड लाइट होती है तो उसे डिसकेशन में प्लेयर और इंपार बात ही कर र गया और कल सुबा सुवा नो बजे खेल खेला जाना है और अठानवे ओवर कल की दिन में अगर एंड तक 98 तो नहीं जाएगा- खेल दिखिए अगर इंडिया भी जीता- तब भी या न्यूजिलंड भी जीता यह आपका खेल है सिरुफ और सिरुफ 30 ओवर का थटी ओवर तीस ओवर की गेम है कल आपकी इसी में डिसाइड हो जाना है 98 तो होने नहीं है तीस ओवर में आपको पता चल जाना है कोन जीतना कोन हार है जब अगर 10 रन पे 15 रन पे 2-3 विकेट इंडिया लेने में काम्याब हो जाता है तो फिर मुश्किल हो जाएगा न्यूसिलेंड के लिए लेकिन अगर ऐसे अगर आप देखा जाए तो न्यूसिलेंड का पलड़ा अभी काफी भारी नज़र आ रहा है अब देखते हैं कल सुबा क्या होता है उमीद आपको वीडियो आज के अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना भई फोलो कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना अपना बोजा ख्यार रखना अलाहाफिज